हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. कल का आपने Nifty का जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है जिसकी एक्सपायरी अभी दो दिन में, तीन दिन में हो जाएगी, उसमें आपने एक चीज़ नोट करी होगी कि जो मैंने आपको लेवल बताए थे 9375 के, उसे इसने ब्रेक नहीं करा था, क्योंकि उसके ऊपर एक बहुत अच्छी हम बाइंग देख सकते हैं जो चार्ट पूरी तरीके से इंडिकेट कर रहे हैं। मैंने आपको दो लेवल्स बताए थे इसमें कि अगर ऊपर में मार्केट जाता है तो हमें 9375 का लेवल देखना होगा और अगर नीचे मार्केट जाता है तो हमें 9020 का लेवल इसे ब्रेक करना होगा। 9020 का ही ब्रेक करता है तो हम पोजीशन को सेलिंग में लेके चलेंगे और 9375 ब्रेक करता है तो ऊपर में लेके चलेंगे। कल इसने 9373 का हाई मारा था और उसके बाद ये मार्केट यहीं पर सस्टेन कर गया। एक सपोर्ट इसे, वो सॉरी रेजिस्टेंस इसे ज़रूर नज़र आ रहा था उस लेवल पे, और जो मुझे लगता है मतलब शायद आज के मार्केट में ये ओपन वो इजीली ब्रेक हो जाएगा और मार्केट में हम अच्छी बाइंग देख सकते हैं। तो आज का जो ट्रेंड रहेगा वो नौ नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर अगर ये ब्रेक कर देता है ओपनिंग सेशन में या कभी भी बीच में, तो आप बाइंग की पोजीशन ज़रूर बिल्डअप करें और जो स्टॉप लॉस होगा उस टाइम उसे आप नौ हज़ार पचास, वो सॉरी नौ हज़ार एक सौ पचास पे लगा के आप इसमें बाइंग की पोजीशन आप मेंटेन करके चल सकते हैं। आइए मैं इसे आपको एक बार छोटे टाइम फ्रेम पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये है 9305 पे कल ये Nifty का फ्यूचर क्लोज़ हुआ था और हमने इसमें एक चीज़ देखी थी कि मार्केट ओपनिंग सेशन में एकदम से ऊपर तो गया था, पर उसके बाद इसमें कंटिन्यूसली एक सेलिंग प्रेशर नहीं कहेंगे, पर ये ज़रूर कहेंगे कि जिन्होंने प्रॉफिट था वो प्रॉफिट बुकिंग इसमें चलती रही है। तो मार्केट जो था वो कुछ ऐसा बहुत स्ट्रांगली रिएक्ट नहीं करा किसी भी न्यूज़ को लेके, टेक्निकल्स को लेके, ना इसने ऊपर ब्रेक करा और नीचे ये आया नहीं। तो ये उसी चीज़ को इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में बाइंग आ सकती है और लेवल टूट सकता है। तो अगर ये लेवल ब्रेक होता है अब ऊपर की साइड में तो आप बाइंग ज़रूर करें। डॉ जोन्स भी ऊपर चल रहा है और ये भी मार्केट बहुत इजीली इसे अब ब्रेक कर देना चाहिए, क्योंकि ये यहाँ पर बार बार इसमें रेजिस्टेंस आ रहा है और इसे अगर ये ब्रेक करता है तो मार्केट काफ़ी ऊपर मैं देख रहा हूँ कि शायद आने वाला जो अगला कॉन्ट्रैक्ट होगा वो शायद दस हज़ार का लेवल बहुत इजीली टच करेगा। तो Nifty में यही लेवल्स हैं। बाकी बैंक Nifty में मैंने एक पीछे एक वीडियो बनाया था, उसमें भी अभी कुछ ऊपर का लेवल ऐसा ब्रेक नहीं किया है, तो चार्ट्स ऑलमोस्ट सेम तरीके से फॉलो हो रहा है। इसमें ब्रेक करता है तो मुझे लगता है कि वो भी ब्रेक कर ही देगा और उसमें भी आप बाइंग की पोजीशन बिल्डअप कर सकते हैं। और अगर आपको स्पेसिफिकली किसी एक पर्टिकुलर स्क्रिप्ट पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा, मैं उसको एनालाइज करके उसके लेवल्स फिगर आउट करके मैं आप मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। धन्यवाद।